देखिए, हम Bhim Army जो है उसका आ, मैं पुरजोर विरोध करती हूँ।
Bhim Army की बात करें तो Bhim Army में बहुजन समाज या मूल सम, मूल निवासी समाज की बात करें तो लड़कियां नहीं हैं। तो इस समय हमारे साथ Pallavi Nandeshwar हैं जो Maharashtra से हैं। ये क्या सोचते हैं Bhim Army के बारे में और चंद्रशेखर आजाद रावण के बारे में, इनसे बात करेंगे।
देखिए, हम Bhim Army जो है उसका आ, मैं पुरजोर विरोध करती हूँ। उनकी जो स्ट्रैटेजी है लोगों में, ये दिशा भूल करने की है, ये मेरा मानना है।
क्यों ऐसा लगता है कि Bhim Army?
क्योंकि हम फिर ये जो मुद्दे, जिन मुद्दों पे वो लड़ाई कर रही है या जिस जिन मुद्दों पे वो लड़ रहे हैं, वो भावनात्मक या इमोशनल या भक्ति मूवमेंट की ओर ले जाने वाली मूवमेंट है। किसी भी मंदिर के लिए, किसी भी चीज़ के लिए, अरे भाई ये लोग तब कहाँ थे जब अक्षरधाम का मंदिर बन रहा था? ये लोग तब कहाँ थे जब यहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ में के जो राइट्स है, यूजीसी का गैजेट आया, बाकी तेरह पॉइंट रोस्टर आया, या जो एजुकेशनल मुद्दे होते हैं, इन चीज़ों पे क्या ये लोग आते हैं?
तेरह पॉइंट रोस्टर।
नहीं आते। कास्ट के निर्मूलन के लिए कोई बात करता है? नहीं करता है, है ना। तो ये चीज़ों के ऊपर ये लोग नहीं आ रहे हैं। ये लोग भावनात्मक एक उनके सोशल, मतलब तुम मंदिर तोड़ो, मंदिर बनाओ, मन, मस्जिद बनाओ, इसी चीज़ को हम रिपीट रिपीट कर रहे हैं। बहुजन समाज का पैसा जो है, हर एक जो इतने सारे लोगों को वहाँ भीड़ इकट्ठा की गई, एक हम ब्लाइंड फॉलोअर्स जैसे एक चंद्रशेखर जी है, लीड कर रहे हैं, अच्छे एक करिश्मेटिक लीडर बन चुके हैं आज के देश में, लेकिन ये बहुत हीरो वर्शिप की तरह है, लोग उनको ब्लाइंड भक्ति की तरह उनको फॉलो कर रहे हैं। क्या इससे क्या मैसेज देना चाहते हैं वो?
एक नया संगठन है, बच्चा संगठन है, जवान होगा, बड़ा होगा, उसके बाद हो सकता है कि मैच्योरिटी आए, उस तरह की विचारधारा को लेकर के भी ये लड़ेंगे, Aarakshan को लेकर भी हो सकता है, क्योंकि ये नया संगठन।
तो ये अच्छी बात है अगर लड़े और इन चीज़ों को जितना जल्दी समझे ये बहुत अच्छा है। लेकिन अगर हमारे जो लोग हैं वो अगर भक्ति मूवमेंट की तरफ अगर जाएंगे तो कोई यही नहीं रहेगा। ये अभी रविदास वाला जो केस सॉल्व होगा, इसके बेसिस पे आपका अयोध्या का आने वाला जो ये रहेगा ना, वर्डिक्ट रहेगा, हाँ वर्डिक्ट रहेगा, वो बेस्ड रहेगा आस्था के नाम पे।
राम मंदिर।
आस्था के नाम पे हमें मंदिरों के लिए, इन सब चीज़ों के लिए नहीं लड़ना है। हमें स्कूल्स, यूनिवर्सिटी क्यों नहीं बनाई, आपने हॉस्पिटल क्यों नहीं बनाया, आपके देश में, आपके रीजन में कितने हेल्थ क्लिनिक है, ये सवाल सरकार को पूछने चाहिए। तो हमारे एक पर्टिकुलर, हाँ,
अच्छा, ये ये जो Bhim Army है उसका अपना स्कूल वगैरह भी चलता है सहारनपुर और यूपी के कई ज़िलों में, जैसा कि Bhim Army के नेता भी बताते हैं और कुछ वीडियो भी इस तरह के आए हैं, स्कूल चलता है।
That is very appreciable. अगर ऐसे ही कार्य उनके चलते रहे तो
और इतना ही नहीं, Bhim Army के संगठन के द्वारा महिलाओं को रोज़गार मिले, दलितों को रोज़गार मिले, इसके लिए भी कई कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं।
ठीक है। ये तो ऐसा हो गया ना कि आप मतलब क्या सिगरेट की कंपनी चला रहे हो और साथ में एक कैंसर का हॉस्पिटल भी खोल दिया, ऐसा टाइप का हो गया ना। आप दिशाभूल भी कर रहे हैं ना लोगों की। हाँ, कैसे आपने इतने सारे लोगों को एक मंदिर के मुद्दे पे इकट्ठा किया, इन चीज़ों पे अपना वक्त एंगेज करना चाहिए था, लेकिन उन्होंने वो नहीं किया।
कैसे?
उनको छुड़ाने के पीछे हमारे समाज के बहुत सारे वकील लग गए। मतलब हमारे जो एनर्जी है वो सिर्फ फिजिकल एनर्जी नहीं जा रही है, इंटेलेक्चुअल एनर्जी भी जा रही है उनके पीछे बेल कराने के लिए। उनके जो बीस-बीस हज़ार रुपए हम लोग इकट्ठा किए हैं समाज से, तो हमारा पैसा भी ड्रेन हो रहा है, इंटेलेक्ट भी ड्रेन हो रहा है और हमारी सारी एनर्जी ड्रेन हो रही है। उसी की जगह पे अगर ये मूवमेंट उनके जैसे जो स्कूल कर रहे हैं या जो कंस्ट्रक्टिव काम कर रहे हैं उन्हीं में अगर ये लगाए तो हमारा ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। तो Bhim Army के ये जो काम है वो अप्रिशिएबल है, लेकिन मंदिरों के मुद्दे पे लोगों को ये करना ये is not अप्रिशिएबल.
अच्छा, मंदिर नहीं कह के उसको गुरु घर कहा जाए, चूँकि वहाँ पर संत रविदास जी गए थे। आगे सुनिए, ठीक है, उस उस गुरु घर को तोड़ा गया। आप मंदिर को मत इस्तेमाल कीजिए, मंदिर शब्द को अब बोलते हैं, चूँकि आप Maharashtra से हैं। ज्योतिबा फूले और सावित्री फूले और अंबेडकर साहब की धरती से हैं, और वहाँ पर अंबेडकर साहब की कुछ यादगार है वहाँ पे, जैसे दीक्षा भूमि कोई मान ले, या फिर सावित्री फूले ने जिन स्कूलों को खोला, कुछ होंगे उसमें अभी भी बिल्डिंग, तो ऐसे किसी बिल्डिंग को अगर तोड़ा जाए, दीक्षा भूमि को, उस पर जेसीबी चलाया जाए, बुलडोजर, क्या करेंगे आप?
हम कॉन्स्टिट्यूशनल वेज का ये करेंगे, ना कि आ, मतलब आ, सड़क पे एकदम से नहीं उतरेंगे।
सड़क पे नहीं उतरेंगे।
पहले
तोड़ दिया गया, तोड़ा नहीं जा रहा, तोड़ दिया गया,
तोड़ दिया गया, फिर भी हम उसके रिप्लेसमेंट में क्या हो रहा है, उस पर कौन सा कार्य हो रहा है, कर रहा है, किस चीज़ के लिए एक्विजिशन हो रहा है, वो भी देखेंगे।
नहीं हो रहा है, तोड़ दिया गया।
और दूसरी बात, उस चीज़ के लिए हम कॉन्स्टिट्यूशनल मेथोडोलॉजी यूज़ करेंगे उस चीज़ के लिए।
मतलब आप बाबा नहीं, लोहिया ने कहा था अगर सड़कें सुनसान हो जाएगी तो संसद आवारा हो जाएगा। Bhim Army के जो नेता हैं, कार्यकर्ता हैं, वो सड़क पे उतरे क्योंकि रविदास जी के गुरु घर को तोड़ा गया। आप कह रहे हैं कि अंबेडकर की दीक्षा भूमि को तोड़ दिया जाता है तो हम सड़क पे नहीं उतरेंगे, संवैधानिक तरीके से इसकी लड़ाई लड़ेंगे।
सड़क पे उतरना ये लास्ट एस्कॉर्ट होना चाहिए, क्योंकि बाबा साहब ने खुद,
पहला क्यों नहीं होगा? एक सेकंड, आपसे एक सवाल और है। Sc St Act को लेके देश भर के दलित 2 अप्रैल को सड़क पे उतरे थे। असंवैधानिक था, संवैधानिक था, गलत था, सही था?
देखिए Sc St Act को लेके सड़क पे उतरना और किसी एक पर्टिकुलर नेता के अंडर में, किसी एक लीडरशिप के अंडर में लोग नहीं आए थे। सबसे पहली बात, लोगों को जब लगा कि उनके जो राइट्स के ऊपर या उनका जो सेफगार्ड जिस राइट्स के वजह से या जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न के वजह से है, है ना, तो वो जब लोगों को डेंजर में लगा तो लोग के नहीं, बिना नेतृत्व के भी रास्ते पे आ जाते हैं।
वो अलग बात है। मतलब आपको दिक्कत आंदोलन से नहीं है, आपको दिक्कत Ravan से है, नेता से, नेतृत्व से।
पार्टिकुलर
आपका यही जवाब यही हमें लगा।
आस्था के नाम पे आप नहीं कर सकते हैं। मतलब आप आ, आ, मंदिर, ये जो शब्द है, जैसे आपने बोला कि गुरुघर, अगर आप गुरुघर वर्ड यूज़ करते तो आ, हो सकता है कि सिनेरियो या पिक्चर या Ravan, चंद्रशेखर Ravan जी को समझने का जो परसेप्शन है वो लोगों का चेंज हो जाता।
मंदिर नहीं, गुरु घर। मंदिर देखिए, मन
लेकिन अभी जो जैसे मेरे जैसे जो लोग हैं,
बहुत सारी पल्लवी जी शब्दावली है कि जैसे हमारे दलित समाज के जो लोग हैं गुरु घर नहीं समझेंगे। एक बार एक बार हम खूब खूब समझते हैं दलित
आप दलित भी तो नहीं समझ पाए हैं, आप तो अभी भी खुद को दलित मानते हैं, तो ये शब्दों से तो इतना फर्क पड़ता है।
दलित चूक नहीं, बिहार की अगर बात करें तो वहाँ दलित Mahadalit आयोग है, सरकारी संस्थान है।
तो वो तो ये तो जानबूझ के आपको दलित ही रखने का षड्यंत्र है।
वो वहाँ के ऑफिशियल लैंग्वेज में दलित शब्द नो, ये अलग बात है। मतलब आपको ऐसा लगता है कि आस्था के नाम पे किया गया, जबकि यहाँ आस्था नहीं, महापुरुष के सम्मान की बात थी। क्योंकि रविदास जी के वहाँ गए थे, 300 साल पुराना मंदिर था, ऐतिहासिक मंदिर था। हम मंदिर शब्द इसलिए इस्तेमाल करते हैं क्योंकि हमारे समाज के हर लोग गुरु घर जैसे शब्द को समझने में नहीं समझ पाएंगे।
इसका मतलब आप इसका मतलब आप जो बेगमपुरा का कॉन्सेप्ट है, जो महापुरुषों के जो,
उन, उनको अगर आप बेगमपुरा, हमारे समाज के लोग कितने लोग बेगमपुरा शब्द को सुने हों?
हाँ वही हम बोल रहे हैं, तो महापुरुषों के महापुरुषों के आपने मंदिर बना दिए, उनको भगवान बना दिया, तो क्या आपने सही में उन महापुरुषों की जो आइडियोलॉजी है वो लोगों में इम्बाइब करने का काम किया?
कर ही रहेंगे।
कैसे कर रहे हैं? अभी भी लोग अभी भी लोग अभी भी लोग अभी भी लोग उनके महापुरुषों के जो स्थल बनाए हुए हैं या प्लेसेस ऑफ मीटिंग्स बनाई हुई हैं जहाँ पे वो आके चर्चा कर सके हैं या उनके विचारों विचारों का मंथन कर सके, ऐसी जगहों को आप मंदिर का नाम दे देते हो, है ना?
हम नहीं, हम हमारी अपनी बात लोग कर रहे हैं, सम, बहुत सारे सामाजिक संगठन कर रहे हैं। नहीं, आप हम इस पे नहीं, हम हमारा फिर वही मामला आता है जिस तरह आपने कहा सड़क पे उतरना,
नहीं तो लोगों में लोग तो देखिए ना, तो शब्दों से तो फर्क पड़ता है ना।
और आपने आपने सुन एक सेकंड पल
अगर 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 चंद्रशेखर Ravan जी ने मंदिर की जगह आपने क्या कहा, गुरु घर का उपयोग किया रहता था, तो लोगों का परसेप्शन इस मूवमेंट को समझने का अलग होता था।
गुरु घर
अभी इस मूवमेंट ने एक आस्था के बेस पे खड़ी की गई हुई मूवमेंट इसे समझ समझा जा रहा है। तो शब्दों से बहुत फ़र्क पड़ता है। जैसे दलित शब्द का उपयोग करने से फ़र्क पड़ता है और खुद को मूल निवासी कहने में फ़र्क, एक पहचान बनाने में अलग फ़र्क पड़ता है।
अच्छा, अभी भी अगर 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 चंद्रशेखर आजाद रावण आगे से गुरु घर शब्द का प्रयोग करें और सामाजिक मुद्दों पर लड़ाई लड़ें, आंदोलन करें, जैसे आरक्षण हो गया, निजी क्षेत्र में आरक्षण हो गया और बाकी जो ज़रूरतें हैं ईवीएम के खिलाफ आंदोलन हुआ, तो सब साथ खड़े रहेंगे।
वैसे मंदिर और तो बिल्कुल हम उनके साथ खड़े रहेंगे, बिल्कुल खड़े रहेंगे।
और वही आपको सिर्फ शिकायत इस बात से है कि वो भावनात्मक मुद्दे पे सड़क पे आते,
भावनात्मक मुद्दे पे सड़क पे नहीं आना है, भक्ति मूवमेंट नहीं चाहिए हमें इस मूवमेंट में।
नेता की भी भक्ति,
नेता की भी भक्ति नहीं चाहिए है, मंदिर मस्जिद की भी भक्ति नहीं चाहिए है, महापुरुषों की भी भक्ति नहीं चाहिए। आपको काम करना ही है तो उनकी आइडियोलॉजी, विचारधारा फैलाने में आप काम कीजिए।
विचारधारा को।
है ना। तो हम हमेशा साथ खड़े रहेंगे, हम कोई दुश्मन थोड़ी है।
ठीक।
हाँ, यहाँ का मतलब S C, S T, O B C और माइनॉरिटी जो है सब भाई भाई है, सभी मूल निवासी है।
हम्म, शुक्रिया पल्लवी जी। आगे भी इस तरह से हम आपके साथ जुड़े रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए और बेल आइकन जरूर दबाएं। ये भी बताएं कि आपको पल्लवी जी की, की जो विचारधारा है, उनकी जो बातें हैं वो कैसी लगी, कमेंट में ज़रूर लिखें।